दोस्तों एक बार फिर आपका स्वागत है आपके अपने चैनल YOUR INTRADAY COACH में। दोस्तों देखते हैं कि मार्केट मंडे को कहाँ मोमेंटम कर सकता है, उसके पीछे लॉजिक क्या है। दोस्तों चार्ट के ऊपर चलते हैं। इसके पहले आपको मैं बताऊं जो मैंने आपको टारगेट दिए थे, जिन लोगों ने पिछला वीडियो नहीं देखा है ये वीडियो, वो वीडियो देखें। इस वीडियो में मैंने जो बताया वो इस वीडियो में ऑल टारगेट अचीव हुए। इस वीडियो में मैंने जो बताया वो सारे के सारे टारगेट इस वीडियो में अचीव हुए और इस वीडियो में जो बताया वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। मैंने आपको बताया था, देखिए मार्केट निफ्टी कहाँ खुला, इस जगह खुला। ये क्या था, एक रेजिस्टेंस था। रेजिस्टेंस के पास मार्केट में सेलिंग आई। उसके बाद मेरा पहला टारगेट 647 से 545, 100 पॉइंट का टारगेट, ये पहला टारगेट अचीव हुआ। उसके बाद मैंने फोर्टी, फोर एट्टी थ्री दिया था, 483 तक मार्केट आया। अगेन यहाँ पर एक कौन सी कैंडल बनी, हैमर कैंडल बनी। हैमर कैंडल के बाद अगर आप बाई करते, ये पहला टारगेट और लगभग ये उस टारगेट पर दोबारा आया। तो मार्केट बिल्कुल प्राइस एक्शन बनाता हुआ चलता है। मार्केट में डे कोई भी हो, मार्केट बिल्कुल तरीके से मूव करता है। यहाँ गया, इसके बाद यहाँ गया और हमारे इन्हीं लेवल के आसपास आके बंद हुआ। BANKNIFTY की बात कर लेते हैं। ये BANKNIFTY है। BANKNIFTY में मार्केट में बिल्कुल रेजिस्टेंस के पास, जो हमने आपको उस दिन बताया था, ये बताया था, ठीक इसी रेजिस्टेंस पर मार्केट ओपन हुआ। ओपन होने के बाद मार्केट नीचे गया, एक रेंज बनाई, फिर ऊपर गया और इसी जगह पे मार्केट ने क्लोजिंग दे दी। तो जैसा हमने वीडियो में बताया, मार्केट में ठीक वही बिहेवियर हुआ है। इसके अलावा मैंने कुछ स्टॉक आपको ट्रेड करने के लिए दिए थे, जिन लोगों ने TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन नहीं किया है वो कर सकते हैं। मैंने आपको आईटीसी ट्रेड करने के लिए दिया था, एनटीपीसी ट्रेड करने के लिए दिया था और इंडसइंड बैंक का था और बीपीसीएल का था। आईटीसी में एक रुपये का स्टॉप लॉस हिट हुआ। आईटीसी के चार्ट पर चलते हैं, आपको एक एक चीज़ समझाते हैं। मैंने आईटीसी आपको कब दिया था, टाइम देखिए आप। आईटीसी दिया था 945 पर। मैंने 321 पर आपको बाई दिया था, तीन सौ उन्नीस रुपये पचास पैसे का स्टॉप लॉस बताया था, तीन सौ बाईस रुपये पचास पैसे और तीन सौ चौबीस रुपये पचास पैसे ये हमने आपको टारगेट दिए थे। तो चलिए चलते हैं।
टाइमिंग थी 9:45, 9:40, 45। यहाँ पर मैंने आपको बाई दिया था, यस। तो यहाँ पर मैंने आपसे कहा था कि आपको बाई करना है, कहाँ पर बाई करना है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। मैंने तीन सौ इक्कीस रुपये पे आपको बाई दिया था। तो आईटीसी में कॉल एक्टिवेट हुई ही नहीं थी, क्योंकि उस समय जिस समय हमने आपको दिया था 9:45 पे मार्केट उसके बाद क्या हुआ, नीचे आ गया। कॉल कब एक्टिवेट हुई? ये कॉल एक्टिवेट हुई ग्यारह बज के पचास मिनट पर। जब ये कॉल एक्टिवेट हुई, ध्यान से देखिएगा, जब ये कॉल एक्टिवेट हुई, यहाँ पर कॉल एक्टिवेट हुई हमारी, हमने 9:45 पे दिया था। 9:45 की कैंडल कौन सी है? 9:45 की कैंडल, ये 9:45 की कैंडल है, मैं आपको मार्क कर देता हूँ, एक मिनट, चलिए मैं, मैं मार्क कर देता हूँ, पेन से मार्क कर देता हूँ। देखिए 9:45 की ये रेड कैंडल है। इस रेड कैंडल पर, इस कैंडल पर मैंने आपको कॉल दी। उसके बाद मार्केट 321 पर गया नहीं, मार्केट क्या हुआ, धीरे धीरे प्रॉफिट बुकिंग हुई, मार्केट नीचे आया। नीचे आने के बाद मार्केट में इस जगह हमारी कॉल एक्टिवेट हुई। कॉल एक्टिवेट होने के बाद मेरा पहला टारगेट था तीन सौ बाईस रुपये पचास पैसे, ये टारगेट अचीव हुआ। उसके बाद मार्केट एक रेंज में गया और रेंज में जाने के बाद मार्केट ने तीन सौ चौबीस रुपये का अपना जो सेकंड टारगेट था वो भी अचीव हुआ। तो इसमें हमारे दोनों टारगेट अचीव हुए हैं बिना स्टॉप लॉस के, राइट। चलिए इसकी बात कंप्लीट हो गई। अब बात करते हैं दूसरा स्टॉक जो हमने आपको दिया था। दूसरा स्टॉक हमने दिया था आपको एनटीपीसी। एनटीपीसी हमने आपको 164 पर बाई के लिए दिया था। 163 का एक रुपये का स्टॉप लॉस था और 165, 166 दो टारगेट थे। चलिए एनटीपीसी पर चलते हैं। एनटीपीसी का टाइमिंग देख लेते हैं कि कितने बजे हमने आपको दिया था। 9:48 पर दिया था हमने, तो 9:48 पर दिया था एनटीपीसी। 9:48, 9:48 यानी 9:50, ये इस कैंडल में हमने आपको, इस रेड कैंडल में हमने आपको दिया था। तो इस रेड कैंडल को हम लोग मार्क कर लेते हैं। इस रेड कैंडल के हाई के ऊपर हमने आपसे बाई करने के लिए एनटीपीसी बोला था। ये एनटीपीसी बाई के लिए बोला था और इसके बाद इसमें 163 का हमने स्टॉप लॉस बोला था, तो शायद इसी कैंडल में आपका स्टॉप लॉस हो गया था। तो एक रुपये का आपने स्टॉप लॉस दिया, लेकिन स्टॉप लॉस देने के बाद आप देख सकते हो कि मार्केट कहाँ गया। इसके बाद मार्केट बहुत नीचे गया और हम लोग एक रुपये का स्टॉप लॉस देकर निकल गए। बात करते हैं तीसरे स्टॉक की, इंडसइंड बैंक दस सौ छियानवे रुपये पचास पैसे आया ही नहीं। बात करते हैं बीपीसीएल की। बीपीसीएल हमने 11 बजे आपको ट्रेड करने के लिए दिया था। बीपीसीएल के चार्ट पर चलते हैं। ये बीपीसीएल का चार्ट है। 11 किस कैंडल में बज रहा है? 11 5 11, इस ग्रीन कैंडल में 11 बज रहा है। इस ग्रीन कैंडल पर मैंने सेल के लिए दिया था। सेल कितने पे दिया था? तीन सौ सत्ताईस रुपये तीस पैसे पे हमने सेल के लिए दिया था। तीन सौ अट्ठाईस रुपये पचास पैसे यानी वन पॉइंट फाइव जीरो रुपीज़ का एसएल था। और पहला टारगेट डेढ़ रुपये का था, दूसरा टारगेट तीन रुपये का था, यानी वन इस टू टू। पहला टारगेट आपका यहाँ पर जब आपको सेल मिला, पहला टारगेट अचीव हुआ इस जगह पर और दूसरा टारगेट अचीव हुआ आपको इस जगह पर। तो दोनों टारगेट इसके अचीव हो गए। तो आपने देखा कि दो में हमें वन इस टू टू का टारगेट मिला और वन इस टू वन का एक रुपए का स्टॉप लॉस मिला। तो ये तरीका होता है मार्केट में ट्रेड करने का कि हमने दो तीन ट्रेड लिए, एक में एक रुपए का नुकसान हुआ। अगर आप मान लो सौ क्वांटिटी में ही ट्रेड करते तो एक में सौ रुपए का नुकसान होता और दो में आपको दो दो गुना टारगेट मिले, यानी तीन रुपए उसमें मिले, तीन रुपए इसमें, छह सौ रुपए मिले हैं, सौ रुपए गए हैं, वन इस टू सिक्स का रिस्क रिवार्ड रेशियो हो गया आपका। तो मार्केट को इसी तरह से बिल्कुल रूल के अकॉर्डिंग ट्रेड किया जाता है, लॉजिक के अकॉर्डिंग ट्रेड किया जाता है। लॉजिक इसमें क्या था, अगर आप लोग लॉजिक की बात करें, मार्केट क्या था, सुबह से डाउन साइड में था, राइट, डाउन साइड था, ऊपर गया, उसके बाद फिर नीचे गया, इसके बाद यहाँ पर इसने एक रेंज बनाई। रेंज बनाने के बाद मार्केट को, चूंकि मार्केट निगेटिव था तो हमें निगेटिव साइड प्ले करना था, यानी सेल करना था। तो हम ये मानकर चल रहे थे कि ये वाली रेंज ये ब्रेक करेगा। इसने यहाँ पर इस रेंज को ब्रेक किया। मैंने इसके ऊपर का पहला, चूंकि ये रेंज थी, रेंज के पहले का स्विंग हाई कौन सा था, ये वाला, मैंने इस कैंडल के हाई पर मैंने स्टॉप लॉस डाला और उसके बाद आपने देखा कि थोड़ी देर मार्केट में मूवमेंट नहीं था। उसके बाद मार्केट में जब मूवमेंट आया तो दोनों टारगेट उसने पाँच दस मिनट के अंदर दे दिए। तो इस तरह से मार्केट में लॉजिक के साथ ट्रेड लिया जाता है, जल्दबाजी नहीं की जाती है।
जल्दबाजी वाला ट्रेड अगर मैं चाहता तो आपको 9:15 पे ही दे सकता था, 9:20 पे ही दे सकता था, लेकिन हम हमेशा लॉजिक वाला ट्रेड देते हैं, इसलिए आप साढ़े दस ग्यारह बजे तक आपको मैं ट्रेड दे पाता हूँ। चलिए चलते हैं अपने चार्ट के ऊपर, निफ्टी और BANKNIFTY का। तो निफ्टी में क्या हुआ है, मार्केट कहाँ पर बंद हुआ है, निफ्टी जो है वो बंद हुई है 17,527 के आसपास निफ्टी ने क्लोजिंग दी है। तो 17,527 के आसपास निफ्टी ने क्लोजिंग दी है। अब निफ्टी में अगर आपको बाई करना है तो जो ये रेजिस्टेंस फेस किया था, इस रेजिस्टेंस के ऊपर ही बाई बनता है। लेकिन जो लोग रिस्की हैं, रिस्की ट्रेड लेते हैं, वो लोग चाहें तो इस हाई के ऊपर भी बाई कर सकते हैं। तो मैं आपको लिख देता हूं कि आप बाई कहाँ करेंगे, बाई निफ्टी। बहुत सारे लोग हैं जो कंफ्यूज होते हैं, मैं ये फ्यूचर के लिए लेवल देता हूं। अगर आप कहेंगे और WhatsApp करेंगे कि ऑप्शन के लिए लेवल चाहिए तो मैं ऑप्शन में ट्रेड दे दूंगा। ऑप्शन में फ़र्क ये होता है कि उसमें टाइम डिके होता रहता है, इसलिए वो लेवल बिल्कुल परफेक्ट नहीं आएंगे अगर आप इन लेवल पर ऑप्शन ट्रेड करेंगे। करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन ये बिल्कुल फ्यूचर के लिए लेवल है। आप निफ्टी फ्यूचर में ट्रेड करिए, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। तो आप निफ्टी फ्यूचर में बाई कर सकते हैं। तो निफ्टी को आप बाई कहाँ करेंगे, आप बाई करेंगे 17,545 है ये वाला लेवल, और ये लेवल है 570 का। तो निफ्टी को आप 17,570 पे बाई करेंगे। स्टॉप लॉस आप कहाँ लगाएंगे, 17,530 का स्टॉप लॉस लगाएंगे। और जो आपका टारगेट निकल कर आएगा वो पहला टारगेट आएगा 17,620 का, दूसरा टारगेट आएगा 17,647 का, और तीसरा टारगेट आएगा 17,700 का। ये आपके बाई के लेवल हैं, आप बाई करेंगे 17,570 पर। अब मान के चलो कि कल मार्केट में सेलिंग आ गई, तो सेलिंग हमें 17,483 के नीचे ही करना है, उसके पहले हम सेल नहीं करेंगे। तो सेल कहाँ पर करेंगे, सेल करेंगे निफ्टी को 17,483 के नीचे सेल करेंगे। स्टॉप लॉस कहाँ लगाएंगे, 17,410 का स्टॉप लॉस लगा, 510 का स्टॉप लॉस लगाएंगे। और जो टारगेट निकल कर आएगा वो आएगा, पहला टारगेट आएगा 17,483 के बाद 17,425 का टारगेट है, दूसरा टारगेट आएगा 17,380 का टारगेट, और तीसरा टारगेट आएगा 17,281। ये बड़ा टारगेट है 100 पॉइंट का, ये भी 100 पॉइंट है। हमने इसमें बीच में आपको छोटा टारगेट दिया है जिससे कि आप प्रॉफिट बुक करके निकल सकें। तो ये निफ्टी के लिए हो गया। BANKNIFTY की बात कर लेते हैं।
BANKNIFTY में आप ट्रेड कहाँ पे लेंगे? देखिए BANKNIFTY में मैंने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दी है, ये ट्रेंड लाइन है, मार्केट इस ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट कर रहा है। अगर मार्केट कल ओपन होता है इस ट्रायंगल के अंदर और ओपन होने के बाद तुरंत इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर देता है, आप BANKNIFTY को सेल कर देंगे, BANKNIFTY को सेल कर देंगे। कहाँ करेंगे? Below trend line. आप ये ट्रेंड लाइन बना लीजिएगा, below trend line, trend line के नीचे आप इसको सेल कर दीजिएगा। स्टॉप लॉस आप कहाँ लगाएंगे? 39,000। अब देखिए ये आपका जो सेल होगा वो लगभग लगभग 39,400 के आसपास सेल होगा आपका। तो आप स्टॉप लॉस लगाएंगे 80 पॉइंट का, तो 39,480 का आप स्टॉप लॉस लगा देंगे। ये बिलो ट्रेंड लाइन का मतलब कितना हो गया? 39,400 के नीचे आप सेल करेंगे। क्लोजिंग कहाँ दी है? 39,384 के आसपास इसकी क्लोजिंग है। फोर एट्टी, अ, फोर हंड्रेड पर आप सेल करेंगे, 480 का स्टॉप लॉस लगाएंगे और जो टारगेट आपका आएगा वो आएगा 39,250, यानी 150 पॉइंट का टारगेट। दूसरा टारगेट आएगा thirty nine thousand one, one, एक मिनट, 39,400, 39,250, 39,110 का दूसरा टारगेट आएगा और तीसरा टारगेट आएगा 38,942। मतलब ये टारगेट थोड़ा सा लंबा है और इसके बाद ये टारगेट, तो ये तीन टारगेट के लिए BANKNIFTY को आप सेल कर सकते हो जैसे ही इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करेगा। और यकीन मानो आपको 942 का टारगेट मिलेगा, यानी ये तीसरा टारगेट भी मिलेगा 39,400 से 39,942, यानी 450 पॉइंट का टारगेट आपको डेफिनेटली मिलेगा अगर मार्केट इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करेगा तो। ये इस सपोर्ट तक तो आना ही चाहिए, ये पूरा पूरा उम्मीद कर सकते हो आप, ठीक है। अब अगर निफ्टी, BANKNIFTY को बाई करना है तो BANKNIFTY को आप बाई कहाँ करेंगे? अच्छा, बाई के बाद भी BANKNIFTY में बहुत लंबा रन मिलेगा। क्यों? क्योंकि ये इस जगह पे बार-बार रेजिस्टेंस फेस कर रहा था। अगर इसको ऊपर निकलना है तो 39,628 के ऊपर आप बाई करेंगे। 39,628, 628, एक मिनट, 39,628 के ऊपर आप बाई करोगे। स्टॉप लॉस कहाँ डालोगे? Thirty nine thousand six five forty का आप स्टॉप लॉस डालोगे। अब देखो यहाँ पे मैं टारगेट क्या दे रहा हूँ, टारगेट मैं बड़ा दे रहा हूँ। पहला टारगेट जो आएगा वो आएगा आपका 39,777 का पहला टारगेट है, 39,900 का दूसरा टारगेट है और तीसरा टारगेट जो आएगा फोर जीरो ज़ीरो फोर ज़ीरो का। तो यहाँ पे आपको ऊपर की साइड हम बड़े टारगेट इसलिए दे रहे हैं क्योंकि ऊपर की साइड जब मार्केट निकलेगा तो बड़ी तेजी से निकलेगा, नीचे भी बड़ी तेजी से आएगा, लेकिन ऊपर की साइड चूंकि ये रेजिस्टेंस था, रेजिस्टेंस को ब्रेक करके निकलेगा तो इसमें फ्रेश बाइंग आएगी, इसलिए मार्केट तेजी से ऊपर की तरफ जाएगा। और बाकी जिन लोगों ने TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन नहीं किया है, TELEGRAM CHANNEL का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। अगर आप लोग पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो WhatsApp नंबर दिया हुआ है, इस WhatsApp नंबर पे TELEGRAM LINK लिख के भेज देंगे तो मैं आपको टेलीग्राम का लिंक दे दूंगा। साथ ही साथ YouTube CHANNEL भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। और जैसा कि मैं आप लोगों को लगातार दे रहा हूं, दो या तीन स्टॉक बाई या सेल के लिए मैं देता हूं, प्रॉपर लॉजिक के साथ देता हूं, प्रॉपर स्टॉप लॉस के साथ देता हूं, प्रॉपर टारगेट वन इस टू टू का टारगेट हमारा रहता है। टारगेट इससे ऊपर भी जा सकता है अगर आप स्टॉप लॉस ट्रेल कर सकते हो तो वन इस टू फोर का टारगेट, जैसे बीपीसीएल में आप देखो तो वन इस टू फोर का टारगेट आपको इजीली मिल सकता था, यानी एक रुपये का स्टॉप लॉस और चार रुपये का टारगेट। सौ क्वांटिटी लोगे, सौ रुपये का स्टॉप लॉस, चार सौ रुपये का टारगेट, बड़े आराम से आपको इजीली मिलता है। लेकिन चूंकि हम कब देते हैं, मार्केट को साढ़े दस बजे के आसपास देते हैं। आप लोगों को जो लोग नए हैं, प्राइस एक्शन नहीं जानते, उनको ये नहीं पता है, लेकिन बाकी लोगों को पता है कि मार्केट में जो मूवमेंट आते हैं वो तीन तरह के मूवमेंट आते हैं। पहला मूवमेंट आता है नौ पंद्रह से लेकर साढ़े दस बजे तक, यहाँ पे मार्केट में मूवमेंट फास्ट होता है। साढ़े दस बजे से लेकर साढ़े बारह बजे तक मार्केट साइडवेज चला जाता है। तो हम आपको कब देते हैं, साढ़े दस बजे के आसपास देते हैं, जब मार्केट साइडवेज होता है। और उसके बाद क्या होता है कि जब यूरोपियन मार्केट खुलते हैं साढ़े बारह बजे के बाद, उसके बाद मार्केट फिर से ट्रेंडिंग होता है, तो उस ट्रेंडिंग में आपको आपके टारगेट अचीव हो जाते हैं। अगर फ्लक्चुएशन में आपका स्टॉप लॉस जाएगा तो एक रुपए का जाएगा, लेकिन टारगेट मिलेगा तो one is to two, one is to three, one is to four तक के टारगेट आपको मिल जाएंगे। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो, इसी के साथ वीडियो समाप्त करता हूँ। धन्यवाद।